जिन्दगी में होने वाली घटना का अभाज कभी गबार सपनों में ही हो जाता है। होते होते भूल जाते हैं और कुछ इनके संकेत को समझने में सफल हो जाते हैं। पहली बार आए हो तो चैनल को लाइक, सेर, सस्क्राइब करना बिल्कुल ना भूले। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस करें ताके हमारे आने वाले हर लेटिस्ट वीडियो की जानकारी आप तक तक काले पहुंच सके। दोस्तो सपने में लड़ाई जगड़ा देखना धन प्राप्ति का संकेत हैं। वही सपने में लड़ाई करते वे अपने आपको घायल देखना इस बात की ओड़ भी इसारा देता हैं। अगर आपने अपने सपने में घर को जलता वा देखा हैं तो इसका मतलब है कि आप भविश्य में जिस चीज के बारे में सोच रहे हैं या सोचते हैं वो आपको मिलने वाला है बहुत ही जल्दी। अगर आपको सपने में किसी करीवी की मृत्यू दिखाई दे तो समझ लिजे कि उस पर आयवर संकट टल गया है और उस व्यक्ति की आयू बढ़ गई है अगर सपने में खोद को या फिर किसी और को आत्म हत्या करते वे देखें तो ये एक सूब संकेत माना जाता है स्वास्ति के लिहाज से भी ये सपना अच्छा वाना जाता है अगर ऐसा सपना देखने वाला व्यक्ति किसी बिमारी से जूज रहा है तो वो जल्द ही स्वास्त हो सकता है सपने में अगर आपने किसी की अर्थी देखी है तो इसका मतलब है कि आपका भाग्य जागने वाला है ऐसा सपना अगर कोई महिला या फिल लड़की देखे तो इसका मतलब है कि वो जल्द ही सही भी होने वाला है इसके अलावा सपने में अगर आप अपना एक्सिडेंट होते हुए देखे तो इसका मतलब है कि आने वाले समय में आपको साउधानी बढ़तने की जरूरत है अगर आप किसी को सपने में जलते हुए देखते हैं तो ये इस सुख समकीत माना जाता है इसका मतलब होता है कि जल्द ही धन प्राप्ति के योग खुलने वाले हैं सपने में किसी बीस्तरी के बाल कटते देखने का मतलब है कि आपको जल्द ही सोना, चांदी और पैसा मिलने वाला है वहीं पुरूस के बाल कटते वे देखने का अर्थ होता है कि आपको जल्दी नौकरी, जमीन और जायदाद मिल सकती है दोस्तों मुझे उम्मीद है आज की ये जानकारी आप सभी को बहुत ही अधिक पसंद आई होंगी और आप सभी के बहुत ही काम आने वाले हैं अगले वीडियो में एक नहीं जानकारी और अद्बू जानकारी के साथ फिर से मिलोंगी तब तक के लिए प्यार बड़ा नमस्कार दोस्तों